नमस्कार साथियों, doctor Umang Khanna homeopathic clinic के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे asthma के विषय में। asthma जो कि सांस फूलने की दिक्कत होती है या बहुत लोगों में पाई जाती है और बहुत परेशानी का सबब होती है। ज़्यादातर बच्चे में ये तकलीफ़ जब होती है तो उनको नेबुलाइज़र और आ, वो फोराकॉट और इनहेलर्स का उपयोग करना पड़ता है, जिसको देखकर माँ को भी दुख होता है, हमारे अपने बच्चे को इनहेलर देना पड़ रहा है। हम आपको बताते हैं ऐसी एक अचूक दवा जो asthma की हेड रेमेडी है। यह साथियों इलाज नहीं है, यह आपकी अवेयरनेस के लिए है कि आप अवेयर रहें कि दवाएं आती हैं, बाकी दवा तो कुशल चिकित्सक ही देगा। लेकिन हाँ, ये दवा आपकी जानकारी में रहेगी तो आपको अपने बच्चे का इलाज करने में हेल्प मिलेगी। हम आपको बताते हैं एक ऐसी अचूक दवा जो आपके एस्थमेटिक ब्रोंकाइटिस और asthma में बहुत आराम देती है, और दवा का नाम है नेट्रम सल्फेरिकम। आप नेट्रम सल्फ दो सौ पावर में, हमने अपने क्लिनिक पर देखा है, नेट्रम सल्फ दो सौ पावर में तीन खुराक पचपन मिनट के फासले पर वीकली देने से बच्चे की सांस फूलने में बहुत आराम मिलता है। यह हेड रेमेडी है आपकी asthma को ख़त्म करने की। इसके अलावा साथियों, यहाँ पे दो और दवाओं का जिक्र ना करा जाए तो बात अधूरी रह जाएगी। पहली दवा है ब्राइनिया, दूसरी दवा है आर्सेनिक एल्बम और तीसरी दवा है कॉस्टिकम। तो एक तरह से वह चार दवा हो गई, natrum sulph weekly, bryonia, arsenic और कॉस्टिकम, दो दो बूंद थर्टी पावर में दिन में तीन बार। यह एक ट्रीटमेंट है जो asthma में बहुत लोगों को आराम देता है। एक डिटेल्ड वीडियो साथियों इसी विषय का लिंक नीचे नोटिफिकेशन पैनल में मौजूद है, आप उस लिंक को क्लिक करके वो पूरा वीडियो भी पूरी जानकारी के लिए देख सकते हैं। लेकिन अद्भुत दवा है नेट्रम सल्फ साथियों आपके asthma को ठीक करने की। दवा साथियों बहुत कारगर है, लेकिन मैं फिर कहूँगा कुशल चिकित्सक से प्रिस्क्राइब करे बिना कोई भी दवा मत लीजिएगा। अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप हमें यूट्यूब नोटिफिकेशन या व्हाट्सएप पे अपनी क्वेरी व्हाट्सएप कर सकते हैं। कोशिश करेंगे आपकी बात का उचित जवाब दे पाएँ। आपका साथियों इतनी देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।